हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका और एक नए लेसन के अंदर। और आज के इस लेसन के अंदर हम बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्स्ट्रक्ट सीखने वाले हैं जो कि है फॉर। तो यहाँ पर जल्दी से मैं एक फोल्डर बनाता हूँ फॉर नाम से, और इसके अंदर फॉर डॉट गो, ठीक है, एक फाइल बनाते हैं और यहाँ पे पैकेज मेन फंक मेन, ठीक है, इस तरह से मैंने फंक्शन बना दी। अब फॉर जो है ना, फॉर गो के अंदर एक ही ऐसा कॉन्स्ट्रक्ट है जो लूपिंग के लिए यूज़ होगा। लूप करना है आपको तो गो के अंदर सिर्फ फॉर है, वाइल लूप भी नहीं है गो के अंदर, ठीक है। फॉर के मदद से ही हम क्या करते हैं, वाइल लूप जो है उसको इम्प्लीमेंट करते हैं। सो, यहाँ पर कर लेता हूँ only construct in Go for looping, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब सबसे पहले क्या करते हैं ना, सबसे पहले वाइल लूप फैशन का फॉर हम देखेंगे सिंटैक्स। सो समझ लेते हैं कि वाइल लूप हमें इंप्लीमेंट करना है। तो जो बाकी की लैंग्वेजेस है उसके अंदर वाइल कीवर्ड आता है, लेकिन गो के अंदर वाइल कीवर्ड नहीं है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, सबसे पहले एक वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं। सो यहाँ पर आई डिक्लेयर करते हैं, शॉर्ट हैंड सिंटैक्स यहाँ पर यूज़ करेंगे और यहाँ पर मैं बोलूँगा ये वन है, ठीक है। अभी यहाँ पर मुझे वाइल लूप लगाना है तो मैं यहाँ पर फॉर कीवर्ड यूज़ करूँगा। फॉर इस तरह से आपको लिखना है और यहाँ पर मैं कंडीशन चेक करूँगा जैसे वाइल लूप के अंदर करते हैं ना। सो, यहाँ पर हम ऐसे कर सकते हैं आई, मैं चाहता हूँ कि I is less than and equal, less than और इक्वल टू थ्री, ऐसे कर लेते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो कोई भी यहाँ पर ब्रैकेट्स वगैरह हमने नहीं लगाया है। ये फॉर के बाद डायरेक्टली आपको कंडीशन लिखनी है, उसके बाद ये वाले करली ब्रैकेट्स, और यहाँ पर मैं इसको प्रिंट करूँगा। So F M T print line, और यहाँ पर आई को प्रिंट करते हैं और उसके बाद मेक श्योर करना है कि आई को हम इंक्रीमेंट uh, करते हैं। सो, यहाँ पर करते हैं I is equal to I plus one, ठीक है, ऐसे करते हैं। अगर इसको मैं रन करूँगा तो क्या हो जाएगा, ये वाइल लूप की फैशन में काम करेगा। सो, यहाँ पर मैं जल्दी से इसको रन करके दिखाता हूँ आपको। सो, यहाँ पर करते हैं गो रन और यहाँ पर करते हैं फॉर डॉट गो, एंटर करते हैं तो आप देख सकते हो ये तीन बार रन होगा। देखिए तीन बार क्यों होगा, क्योंकि वो कंडीशन हमने डाली है और उसके बाद जब ये आ, तीन से बड़ा हो जाएगा तो इस लूप के अंदर हम नहीं जाएंगे, ठीक है। तो ये बेसिक वाइल लूप जो है हम इस तरह से इम्प्लीमेंट करते हैं गो के अंदर यूजिंग फॉर, ठीक है। ये रहा वाइल लूप। अगर हमें इन्फिनिट लूप, कभी-कभी हम हमें वाइल लूप यूज़ करते हैं हम इन्फिनिट लूप लगाने के लिए। सो, यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ।
इन्फिनाइट लूप अगर आपको लगाना है तो बेसिकली आपको ऐसे करना है, दैट्स इट. अगर ऐसा करोगे तो ये जो लूप है वो इन्फिनाइट लग जाएगा। यहाँ पर मैं आपको प्रिंट लाइन करके दिखाता हूँ, वन कर लेते हैं और इसको अगर मैं रन करता हूँ, सो रन, तो आप देख सकते हो ये इन्फिनाइट लूप में चला जाएगा। ठीक है, मैं कैंसिल कर रहा हूँ, कंट्रोल सी दबाकर, तो वो स्टॉप हो जाएगा, राइट। इस तरह से इन्फिनाइट लूप आप करते हो। अब उसके बाद देखते हैं जो क्लासिक फॉर लूप होता है प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के अंदर, उसको कैसे बनाते हैं। सो, यहाँ पर करते हैं क्लासिक फॉर लूप इस तरह से। तो यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि नंबर प्रिंट करने हमें तीन तक। सो, यहाँ पर मैं करूँगा फॉर I और यहाँ पर करते हैं colon is equal to zero, zero से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ पर देना है सेमी कोलन, उसके बाद आई तीन तक जाना चाहिए हमारा, ठीक है, जब तक ये कंडीशन लेस देन थ्री, और उसके बाद यहाँ पर करते हैं आई प्लस प्लस, ठीक है, इस तरह से। अगेन यहाँ पर देख सकते हो कोई भी राउंड ब्रैकेट्स यहाँ पर नहीं है, फॉर के बाद डायरेक्टली ये जो हम डालते हैं कंडीशंस वगैरह ये सारी चीज़ें इसके अंदर हैं। और यहाँ पर करते हैं F M T print line और यहाँ पर जो आई की वैल्यू है उसको प्रिंट करते हैं, ठीक है। इसको रन करके देखते हैं। सो रन, तो आप देख सकते हो ज़ीरो वन टू, ठीक है, टू टू तक जाएगा क्योंकि ये कंडीशन हमने ऐसी डाली हुई है। अगर आपको तीन तक प्रिंट करना है तो यहाँ पर इक्वल लगाना पड़ेगा, फिर हो, क्या हो जाएगा, यहाँ पर तीन तक ये प्रिंट हो जाएगा। देखिए प्रिंट, तो आप देख सकते हो zero one two three, right. So इस तरह से जो क्लासिक लूप है वो हम यहाँ पर यूज़ करते हैं। और इसी के साथ में यहाँ पर जो कंटिन्यू और ब्रेक जो कीवर्ड्स है वो भी हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो जल्दी से मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप ब्रेक भी कर सकते हो लूप को। अगर मैं यहाँ पर देखिए इसको मैं कमेंट करता हूँ क्योंकि ये कंपाइलर जो है वार्निंग देने स्टार्ट कर चुका है। सो यहाँ पर अगर करते हैं तो देखिए ये ब्रेक हो जाएगा, राइट। या फिर यहाँ पर ब्रेक के अलावा कंटिन्यू जो कीवर्ड आता है ना उसको भी आप यूज़ कर सकते हो। तो ब्रेक बेसिकली क्या करता है, लूप को ब्रेक करता है, लूप जो है वो स्टार्ट स्टॉप हो जाता है। और जो कंटिन्यू कीवर्ड है वो करंट इटरेशन को स्किप कर देता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं करूँगा इफ़, ठीक है, अभी इफ़ अभी तक हमने सीखा नहीं है, इसको सीखेंगे बाद में, बट अभी के लिए मैं जल्दी से एक कंडीशन डालने वाला हूँ। So if I is equal to two for example, अगर ऐसा है तो मैं यहाँ पर करूँगा कंटिन्यू, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि दो जो नंबर है ना ये कभी प्रिंट होगा या नहीं इसके अंदर। चलिए इसको टेस्ट करते हैं।
और यहाँ पर आप देखोगे ज़ीरो वन थ्री आपको दिखेगा, टू नहीं आया क्योंकि हमने वो जो इटरेशन है जहाँ पर आई टू था उसको क्या कर दिया, स्किप कर दिया, राइट। सो इस तरह से हम क्या करते हैं, कंटिन्यू कीवर्ड जो है वो यूज़ करते हैं और इस तरह से हमारा जो क्लासिक फॉर लूप है उसको हम बनाते हैं गो के अंदर। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको मैं कमेंट करता हूँ और यहाँ पर आते हैं। अभी यहाँ पर गो के अंदर, गो 1.22 के अंदर एक नया फीचर आ रहा है, आ, आया है जो कि है रेंज। अगर मुझे कुछ चीज़ कुछ टाइम्स के लिए करनी है तो हम रेंज की मदद से कर सकते हैं। कैसे करना है चलिए मैं दिखाता हूँ आपको। सो, यहाँ पर आपको करना है फॉर, ठीक है, ये भी लूप ही है। सो, यहाँ पर करते हैं फॉर और कोलन इक्वल और उसके बाद मैं बोलूँगा रेंज थ्री, ठीक है। अब देखिए क्या होगा, F M T print line करते हैं, आई को यहाँ पर प्रिंट करेंगे और जल्दी से इसको मैं आपको रन करके दिखाता हूँ। देखिए रन, तो आप देख सकते हो ज़ीरो वन टू, इसका मतलब ये हुआ ज़ीरो से लेके, ये ज़ीरो से स्टार्ट हो जाएगा, ज़ीरो से लेके तीन तक, ठीक है, तीन को ये नहीं पकड़ेगा उसके अंदर, तीन तक उसको मतलब इसको एक्सक्लूड करेगा, तीन तक मतलब दो तक यहाँ पर ये सारी चीज़ें प्रिंट हो जाएगी, राइट। तो इस तरह से अगर आपको करना है, समझो दस तक प्रिंट करना है, कोई बात नहीं, यहाँ पर दस लिखिए तो यहाँ पर ये नौ तक करेगा बेसिकली। अगर आपको दस तक करना है तो यहाँ पर ग्यारह लिखना पड़ेगा और फिर ये प्रिंट करेगा आपके दस तक, ठीक है। तो इस तरह से जो रेंज कीवर्ड है वो फॉर के अंदर हम यूज़ कर सकते हैं। तो यही कुछ चीज़ें हैं फॉर के बारे में। यहाँ पर जो एरेज वगैरह होंगे बाद में हम देखेंगे, उनको भी आप लूप कर सकते हो, लेकिन उनको अभी तक हमने सीखा नहीं है, तो फॉर के बारे में इतना ही हम इस वीडियो के अंदर सीखेंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको फॉर के बारे में यहाँ पर आइडिया आ चुकी होगी कैसे फॉर लूप यूज़ होता है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, मैं आपसे मिलता हूँ एक नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए हैप्पी कोडिंग।